Hello friends, welcome to my YouTube channel Samrat education. दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोगों को bsc Agriculture 5th semester की एक विषय geoinformatics and nanotechnology for precision farming AG 511 का कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराने वाला हूं, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के पास शेयर भी जरूर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है, भू स्थानिक प्रौद्योगिकी क्या है, वर्णन कीजिए। ठीक है, भू स्थानिक प्रौद्योगिकी मतलब जियो स्पेटियल टेक्नोलॉजी क्या है, इसको इंग्लिश में बोलते हैं GeospatialTechnology. GeospatialTechnology इसको बोला जाता है। तो पूछ रहा है कि जियो स्पेटियल टेक्नोलॉजी क्या है, इसका वर्णन कीजिए। तो चलिए देखते हैं। तो भू स्थानिक प्रौद्योगिकी भूमि और पृथ्वी की विशेषताओं को मापने और विश्लेषण करने के लिए उपयोग किए जाने वाले उपकरणों को संदर्भित करता है। जो भू स्थानिक प्रौद्योगिकी होता है, यह पृथ्वी की विशेषता को मापने और विश्लेषण करने के लिए उपयोग किए जाने वाले जो भी उपकरण होते हैं उनकी तरफ संदर्भित करता है, उनको बताता है। ठीक है, भू स्थानिक कार्य में ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम जिसे जीपीएस बोला जाता है, भौगोलिक सूचना प्रणाली GIS जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम इसको बोला जाता है इंग्लिश में, का उपयोग किया जाता है। ठीक है, तो भू स्थानिक प्रौद्योगिकी में जीपीएस और GIS सिस्टम का यूज किया जाता है। जीपीएस को सन 1973 में संयुक्त राज्य अमेरिका के रक्षा विभाग द्वारा विकसित किया गया था। जीपीएस जो है ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम, इसको सन 1973 में संयुक्त राज्य अमेरिका के रक्षा विभाग द्वारा विकसित किया गया था। पहला उपग्रह 1978 में लॉन्च किया गया था। जीपीएस के मूल रूप से जीपीएस जो है उसको मूल रूप से जो सैन्य सेवा है, सैन्य सेवा के सदस्यों की मदद के लिए डिजाइन किया गया था, क्योंकि वे दुनिया भर में सही स्थानों पर वाहनों, विमानों और जहाजों को स्थानांतरित करते हैं। इसके लिए जो यह जीपीएस या सैन्य सेवा के सदस्यों की मदद के लिए बनाया गया था, उसके लिए डिजाइन किया गया था। लेकिन आज के समय में जीपीएस को और GIS का उपयोग हम लोग कई अलग-अलग कार्यों में कर रहे हैं। ठीक है, जैसे जीपीएस का कृषि में भी यूज हो रहा है, GIS का भी कृषि में यूज हो रहा है। तो हम लोग को कृषि के बारे में ही पढ़ना है ज्यादा से ज्यादा, तो हम लोग कृषि में देखेंगे इसका क्या उपयोग है। तो यहाँ तक आप लोग समझ गए कि भूस्थानिक प्रौद्योगिकी क्या होता है, जियो स्पेटियल टेक्नोलॉजी क्या होता है। यदि आपसे कोई पूछ रहा है जियो स्पेटियल टेक्नोलॉजी क्या होता है, तो आप लोग बताएंगे कि GeospatialTechnology भूमि और पृथ्वी की विशेषताओं को मापने और उसको विश्लेषण करने के लिए जो भी उपकरण हैं उनको संदर्भित करता है, उनके बारे में विश्लेषण करता है। ठीक, भू स्थानिक कार्य में ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम और भौगोलिक सूचना प्रणाली GIS जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम का उपयोग किया जाता है। जीपीएस को सन 1973 में संयुक्त राज्य अमेरिका के रक्षा विभाग द्वारा विकसित किया गया था। अब यदि कभी पूछा जाता है जीपीएस क्या है, इसको कब खोजा गया, तो आप लोग बताएंगे कि जीपीएस को सन 1973 ईस्वी में संयुक्त राज्य अमेरिका के रक्षा विभाग द्वारा विकसित किया गया था। पहला उपग्रह सन उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में लॉन्च किया गया था। जीपीएस को मूल रूप से सैन्य सेवा के सदस्यों की मदद के लिए डिजाइन किया गया था, क्योंकि वे दुनिया भर में सही स्थानों पर वाहनों, विमानों और जहाजों को स्थानांतरित करते हैं। आज का जो समय है, आज के समय में जीपीएस और GIS का उपयोग अलग-अलग कार्यों में हम लोग कर रहे हैं। तो अब हम लोग देखेंगे कृषि में भूस्थानिक प्रौद्योगिकी का क्या उपयोग है, जो हमारा कृषि एग्रीकल्चर है उसमें इसका क्या उपयोग है। तो थोड़ा सा मैं पहले आप लोग बता दूंगा, ठीक है। यह माना जाता है कि फसल की पोषक स्थिति मृदा की पोषक तत्वों की आपूर्ति के साथ साथ फसलों की पोषक मांग का सबसे अच्छा संकेतक है। क्या? GeospatialTechnology, ठीक है। GeospatialTechnology जो है यह पोषक तत्वों की आपूर्ति साथ ही साथ फसलों की पोषक मांग का सबसे अच्छा संकेतक माना जाता है। इस प्रकार से इस दृष्टिकोण को पादप विश्लेषण के इर्द गिर्द बनाया गया है। सबसे पहले प्रारंभ में इसको तराई के चावल के लिए आजमाया गया था, ठीक है। जो GeospatialTechnology है इसको तराई के चावल के लिए अपनाया गया था, लेकिन बाद में यह एशियाई देशों में प्रचलित चावल, गेहूं और अन्य चावल आधारित उत्पादन प्रणालियों के उर्वरक अनुशंसाओं के कई समकालीन दृष्टिकोण के लिए फायदेमंद साबित हुआ। मतलब इसको जब यूज किया गया तो बहुत ही फायदेमंद शामिल फायदेमंद रूप में प्रस्तुत हुआ। हमें बहुत मतलब समय समय पर क्या देता था, उसको कितने खाद की आवश्यकता होगी, उर्वरक की आवश्यकता होगी, पानी की आवश्यकता होगी, ये सब की जानकारी हमको देता है, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं कृषि में क्या। तो पहला जलवायु का मॉनिटरिंग। जलवायु का मॉनिटरिंग, मॉनिटरिंग मतलब क्या होता है? निगरानी, ठीक है। जलवायु की देखरेख करता है, निगरानी करता है कि किस प्रकार की जलवायु है, किस प्रकार की जलवायु हमारे कृषि को चाहिए, किस प्रकार की जलवायु की आवश्यकता नहीं है इसको, ठीक है। तो जिस तरह से वायुमंडल, वर्षा और तापमान खेतों को प्रभावित करते हैं, इसे निगरानी रखने के लिए GeospatialTechnology का उपयोग किया जाता है, ठीक है। जिस तरह से वर्षा, तापमान खेतों को प्रभावित करते हैं, इसे निगरानी रखने के लिए GeospatialTechnology का उपयोग किया जाता है। इससे किसान अच्छे तरीके से अपने फसलों की देखभाल करते हैं। इससे क्या होता है, किसान जो होते हैं वो अच्छे तरीकों से अपने फसलों की देखभाल कर सकते हैं। अगला है मृदा स्वास्थ्य का मॉनिटरिंग। तो ये मृदा स्वास्थ्य के बारे में बताता है। जैसे देखेंगे आप लोग आजकल के समय में बहुत सारा कृषि का ऐप आ गया, ठीक है। वह सब जो ऐप होता है वह सब जीपीएस लगा होता है, ऊपर क्या लगा है, जीपीएस लगा है, सैटेलाइट लगा है। सैटेलाइट के माध्यम से आपके खेतों को देखता है, आपके खेतों से जानकारी एकत्रित करता है, ठीक है, RemoteSensing मेथड से। उसके बाद आप लोगों को बताता है कि आपके खेत में किस चीज की कमी है, किस खाद की कमी है, किस उर्वरक की कमी है। तो इस प्रकार से आपको बताता है। इसमें जीपीएस और GIS का यूज करके आपको सब कुछ इन्फॉर्मेशन वो सब ले लेते हैं और आपको बताते हैं। तो आप लोग देखेंगे बहुत सारे ऐप आ गया, वो सब ऐप के माध्यम से आपको बताते हैं कि आपके खेत में कितनी पानी देने की जरूरत, आपको आपके खेत को पानी देना है, आप इतना खाद डाल दीजिए, आपके खेत में एक कीट लगने वाला है, आप लोग यहाँ पर इस कीटनाशक का यूज कर लीजिए। तो ऐसे ऐसे आप लोगों को बताते हैं। आज के समय में इतना साइंस आगे बढ़ गया है कि आप लोग को खेत में जाने से पहले ही जो वहाँ पर बैठे हैं सब सैटेलाइट के माध्यम से देखकर बता देते हैं, जियो इन्फॉर्मेशन सिस्टम के माध्यम से, जीपीएस के माध्यम से देखकर, ठीक है।
तो मृदा स्वास्थ्य का मॉनिटरिंग मतलब मृदा की स्वास्थ्य को की क्या करते हैं, निगरानी करते हैं, मृदा स्वास्थ्य कैसा है, मृदा स्वास्थ्य के ऊपर क्या प्रभाव पड़ रहा है किस चीज का, तो यह सब की जानकारी हमको देता है कौन, तो GeospatialTechnology. किसके माध्यम से, GIS और जीपीएस के माध्यम से। तो मृदा की उपयुक्तता और ऊर्जा का मॉनिटरिंग किया जा सकता है, यह किसानों को उनके खेतों की बेहतर देखभाल करने में मदद करता है। अगला देखते हैं फसल सुरक्षा। तो प्राकृतिक आपदाओं से फसलों की सुरक्षा भी कर सकता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए कोई प्राकृतिक आपदा आने वाली है तो आपको पहले ही सूचना मिल जाती है कि प्राकृतिक आपदा आने, आने वाली है, या कोई कीट लगने वाला है तो उसके बारे में पहले से ही बता देते हैं, कोई रोग लगने वाला तो उसके बारे में पहले से ही हमको पता चल जाता है कि इसके माध्यम से GeospatialTechnology के माध्यम से, और GeospatialTechnology इसके माध्यम से हमें बताता है तो GIS और जीपीएस के माध्यम से, ठीक है। जीपीएस के माध्यम से ट्रैक करता है और GIS के माध्यम से हमें सूचना की जानकारी देता है। जीपीएस क्या होता है, जीपीएस का पूरा नाम होता है ग्लोबल पोजीशनिंग टाइम, GIS होता है जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम, भौगोलिक सूचना प्रणाली, ठीक। बीज और उर्वरक, तो देखिए मैंने आपको बताया कि वो आपके खेत की पूरी जानकारी ले लेगा, वो बता देगा कि आपको कब बीज का प्रयोग करना है, कब उर्वरक का प्रयोग करना है, कितनी मात्रा में बीज का प्रयोग करना है, कितनी मात्रा में उर्वरक का प्रयोग करना है, यह सब जानकारी उन लोगों के पास हो जाएगी। किसके माध्यम से, सैटेलाइट के माध्यम से देखकर, जीपीएस के माध्यम से ट्रैक करके, GIS के माध्यम से आप लोगों तक सूचना पहुंचा देंगे कि अब आपको बीज का प्रयोग करना है, अब आपको उर्वरक का प्रयोग करना है, ठीक है। तो जी जी एस टी मतलब यहाँ मैंने लिख दिया, इसका मतलब है जियोग्राफिकल इंफा जियोग्रा GeospatialTechnology, ठीक है। तो GeospatialTechnology का उपयोग से हमें बीज और उर्वरक की सही मात्रा में, सही समय पर सही मात्रा अपनाने में मदद मिलती है। यहाँ पर जीपीएस भी आप लोग लिख सकते हैं, ठीक है। अगला है खेती की योजना। तो GeospatialTechnology और GIS तकनीक किसानों को खेती की योजना बनाने में मदद कर सकते हैं, जिससे वह सही समय पर सही क्षेत्रों में फसल को उगा सकते हैं, ठीक है। तो वो सैटेलाइट के माध्यम से, जीपीएस के माध्यम से ट्रैक करके क्या करेंगे, आपके खेतों को देख लेंगे कि आपके खेत में बुआई की किस समय किस फसल की बुआई की जाए और किस माध्यम से बुआई की जाए, कौन सा क्षेत्र इसकी बुआई के लिए सही है, कौन सा क्षेत्र सही नहीं है, तो यह सब जानकारी हमें दे देते हैं, ठीक है। किसके माध्यम से, GIS के माध्यम से और जीपीएस के माध्यम से ट्रैक करके। अगला स्थानीय बाजार का अध्ययन, ठीक है। तो इसके माध्यम से स्थानीय बाजार का अध्ययन भी करते हैं, ठीक है। जो जीपीएस होता है, GeospatialTechnology होता है, या जीपीएस और GIS के माध्यम से क्या करता है, स्थानीय बाजार का अध्ययन करता है। इससे किसानों को क्या लाभ होता है, इससे किसानों को अधिक मुनाफा हासिल करने में मदद मिलता है, क्योंकि जब उसको पता चल जाएगा कि किस फसल का डिमांड ज्यादा तो उसी फसल की बुआई करेगा, और उस फसल की बुआई करेगा तो उसका डिमांड ज्यादा रहेगा, तो उसको ज्यादा पैसा भी मिलेगा, उससे उसको अधिक आर्थिक लाभ भी होगा, ठीक है। तो यह था आप लोगों का पहला क्वेश्चन, भू स्थानिक प्रौद्योगिकी क्या है, कृषि में इसका क्या उपयोग किया जाता है, ठीक है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अगला Nanotechnology क्या है, तो विस्तार से मैंने बताया, क्वेश्चन में दिया, लेकिन मैं विस्तार से नहीं बताऊंगा, थोड़ा सा ही छोटा सा ही बता देता हूँ, ठीक है। आप लोगों को जानते रहिए, अगले वाले वीडियो में इसको पूरा एक वीडियो पूरा इसी का रहेगा Nanotechnology का सिर्फ, ठीक।
तो नैनो टेक्नोलॉजी शब्द का प्रयोग सबसे पहले जापानी वैज्ञानिक नोरियो तानिगुची ने सन उन्नीस सौ चौहत्तर में एक उत्पादन तकनीक पर किया था। तो नैनो टेक्नोलॉजी जो शब्द है इसका प्रयोग सबसे पहले जापानी वैज्ञानिक नोरियो तानिगुची ने सन उन्नीस सौ चौहत्तर में एक उत्पादन तकनीक पर किया था। कहाँ पर किया था? टोक्यो विश्वविद्यालय में, ठीक है। टोक्यो विश्वविद्यालय में एक नोरियो तानिगुची एक प्रोफेसर थे, वैज्ञानिक थे, जापानी वैज्ञानिक, इनको प्रोफेसर बोल सकते हैं, इन्होंने किया था। नैनो एक ग्रीक शब्द है। नैनो क्या है? ये ग्रीक शब्द है जिसका अर्थ होता है बौना या छोटा, जिसका अर्थ क्या होता है? बौना, सूक्ष्म या छोटा बोल सकते हैं इसको, ठीक है। इसका उपयोग दस घाते माइनस नौ या एक अरब में हिस्से को इंगित करने के लिए करते हैं, ठीक है। नैनो टेक्नोलॉजी एक प्रकार की अप इंड लाइन्स जिसे हम एक से सौ नैनो तकनीक और संबंधित विज्ञान समूह तक मान सकते हैं, ठीक है। इसको दस घाते नौ यूनिवर्स या एक अरबवें हिस्से को इंगित करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। तो यदि नैनो टेक्नोलॉजी कोई पूछे क्या है तो आप लोग बताएंगे कि नैनो टेक्नोलॉजी जो है एक अणु एवं परमाणु इंजीनियरिंग है। नैनो टेक्नोलॉजी क्या है? एक अणु एवं परमाणु इंजीनियरिंग है, ठीक है। नैनो टेक्नोलॉजी की खोज कैसे हुई? तो, तो नैनो टेक्नोलॉजी शब्द का प्रयोग सबसे पहले जापानी वैज्ञानिक नोरियो तानिगुची ने सन उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में एक उत्पादन तकनीक पर किया था टोक्यो विश्वविद्यालय में। इसे अणु एवं परमाणु इंजीनियरिंग भी कहते हैं, ठीक है। इसे अणु एवं परमाणु इंजीनियरिंग भी कहते हैं। यह तकनीक भौतिक, रसायन विज्ञान, बायोटेक्नोलॉजी तथा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को आपस में जोड़ता है, ठीक है। यह जो तकनीक है यह भौतिक, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, बायोटेक्नोलॉजी तथा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को आपस में क्या करता है? जोड़ देता है। तो यह था नैनो टेक्नोलॉजी। आगे आप लोगों को नैनो उर्वरक को पढ़ना है तो आगे मैं आप लोगों को अच्छे से एक वीडियो पूरा इसी पर रहेगा नैनो टेक्नोलॉजी पर, आप लोग उसको भी जरूर देखिएगा। चलिए आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है एस डी आई के बारे में विस्तार से बताइए, ठीक है। एस डी आई जो है इसके बारे में हमें विस्तार से पढ़ना है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका पूरा नाम होता है स्पेटियल डाटा इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है। अभी मैंने आप लोगों को बताया जियो स्पेटिकल टेक्निक टेक्नोलॉजी, अब पढ़ेंगे हम लोग स्पेटियल डाटा इंफ्रास्ट्रक्चर या एस डी आई। देखिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यह एग्जाम के बेस से, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। स्थानिक आंकड़ा अवसंरचना इसको बोला जाता है, ठीक है। स्थानिक आंकड़ा अवसंरचना क्या बोला जाता है इसको? स्थानिक आंकड़ा अवसंरचना या एस डी आई एक शुभारंभ है। क्या है? शुभारंभ, इनिशिएटिव है। इसके प्रमुख अवयव निम्न है, जिसमें पहला स्पेटियल है, दूसरा डाटा, तीसरा इंफ्रास्ट्रक्चर है, ठीक है। स्पेटियल डाटा इंफ्रास्ट्रक्चर जो कि एस डी आई से मिलकर बना है। एस डी आई, एस का मतलब होता है स्पेटियल, डी का मतलब डाटा, आई का मतलब होता है इंफ्रास्ट्रक्चर। तो चलिए देखते हैं। तो यह जो यस है स्पेटियल, इसका अर्थ होता है स्थानिक शब्द से वस्तुओं या परिघटनाओं की पृथ्वी पर भौगोलिक स्थिति का बोध होता है, ठीक है। स्थानिक जो है इसका मतलब होता है पृथ्वी पर जो भी भौगोलिक स्थिति है उसका अध्ययन करना, उसका बोध करना।
और उसके बाद डाटा है, आंकड़ा। तो आंकड़ा शब्द का तात्पर्य भौगोलिक आंकड़ों से होता है। जो भौगोलिक पे स्थिति है उसका हम लोग अध्ययन कर रहे हैं, उससे हमें एक डाटा प्राप्त होता है, उसी को आंकड़ा बोला जाता है, ठीक है। तो आंकड़ा शब्द का तात्पर्य भौगोलिक आंकड़ों से होता है, जो तथ्यपरक सूचनाओं के बारे में जानकारी प्रदान करता है। भौगोलिक आंकड़ा वह आंकड़ा होता है जो पृथ्वी तल पर वस्तुओं या घटित परिघटनाओं को प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से अवस्थिति और समय के अनुसार निरूपित करता है, ठीक है। आंकड़ा जो होता है, आंकड़ा शब्द का तात्पर्य भौगोलिक आंकड़ा से होता है, जो तथ्यपरक सूचनाओं के बारे में क्या करता है, जानकारी प्रदान करता है। भौगोलिक आंकड़ा वह आंकड़ा होता है जो पृथ्वी तल पर वस्तुएं या घटित घटनाओं को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से अवस्थिति और समय के अनुसार निरूपित करता है, ठीक है। तो यह हो गया आंकड़ा। चलिए आगे देखते हैं। वेस्टर शब्दकोश के अनुसार, वेस्टर शब्दकोश के अनुसार आंकड़ा मापन या सांख्यिकी आधारित तथ्यपरक सूचक होते हैं, जिनका उपयोग तार्किक परिचर्चा या गणना आदि के आधार के रूप में किया जाता है, ठीक है। तो आंकड़ा मापन या सांख्यिकी आधारित तथ्यपरक सूचक होते हैं, जिनका उपयोग तार्किक परिचर्चा या गणना आदि के लिए आधार के रूप में किया जाता है। अगला इंफ्रास्ट्रक्चर। तो इंफ्रास्ट्रक्चर क्या है? तो अवसंरचना शब्द का प्रक्षेत्र और उपयोग प्रारूप काफी विस्तृत और असीमित है, ठीक है। अवसंरचना जो है और इंफ्रास्ट्रक्चर जो है, इस शब्द का प्रक्षेत्र और उपयोग प्रारूप काफी विस्तृत और असीमित है। अवसंरचना शब्द का अर्थ हम लोग तार, हार्डवेयर, यंत्रों और औजारों आदि से लगाते हैं। अवसंरचना जन समुदाय है, कानून है, शिक्षा है, जो मानव वर्ग को तंत्र प्रणाली को उपयोग करने योग्य बनाता है। तो यह था तीनों का मतलब, एस डी आई का मतलब, एस का मतलब स्पेटियल, डी का मतलब डाटा, आई का मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर। एस का मतलब मैंने बताया स्पेटियल। स्पेटियल क्या होता है? यह भूस्थानिक, जो भूस्थानिक जानकारी होती है उसका बोध करना होता है, परिघटनाओं का बोध करना होता है। आंकड़ा क्या होता है? बोध करके जो आंकड़ा प्राप्त करता है उसी को बोल दिया जाता है आंकड़ा। जब बोध करेगा तो उसको कुछ जानकारी प्राप्त होगी, उसको स्टोर करना क्या कहलाएगा? आंकड़ा कहलाएगा। इंफ्रास्ट्रक्चर क्या है? तो जब इसका बोध करेगा, आंकड़ा एकत्रित करेगा, तो उसको हम लोग बोल सकते हैं कि यह हार्डवेयर, यंत्र और औजार आदि के माध्यम से क्या करता है, इन सभी को स्टोर करता है। तो यही है एस डी आई। चलिए आगे देखते हैं एस डी आई की परिभाषा। एस डी आई का पूरा नाम फिर से मैं बता रहा हूँ, spatial data infrastructure, spatial data infrastructure S D I को बोला जाता है। स्थानिक डाटा अवसंरचना के प्रारूप को मांग एवं उपयोग के आधार पर समय अनुसार परिवर्तित करता है, ठीक है। स्थानिक डाटा जो होता है, स्थानिक आंकड़ा अवसंरचना या एस डी आई के प्रारूप को मांग एवं उपयोग के आधार पर समय अनुसार परिवर्तित किया जाता है। अतः कोई निश्चित परिभाषा नहीं है इसका, ठीक है। एस डी आई का कोई निश्चित परिभाषा नहीं है, परंतु भिन्न भिन्न संस्थाओं, राष्ट्रों और विद्वानों द्वारा इसे परिभाषित करने का प्रयास किया गया है। कुछ परिभाषाएं नीचे दी गई, उनको पढ़ते हैं हम लोग।
इसमें पहला दिया है Australia New Zealand information council ने, ठीक है। Australia New Zealand information council के अनुसार राष्ट्रीय स्थानिक आंकड़ा अवसंरचना के अंतर्गत मुख्य चार अवयव अंतर्निहित होते हैं। पहला संस्थागत ढांचा, दूसरा तकनीकी मानक, तीसरा सारभूत आंकड़ा समूह और क्लियरिंग हाउस नेटवर्क, ठीक है। इसको कौन बताया है? इसको Australia New Zealand information council ने बताया। इन्होंने बताया कि जो राष्ट्रीय स्थानिक आंकड़ा अवसंरचना होता है इसके कुल मुख्य चार अवयव होते हैं। पहला संस्थागत ढांचा होता है, दूसरा तकनीकी मानक होता है, तीसरा सारभूत आंकड़ा होता है, सारभूत आंकड़ा का समूह होता है और चौथा क्लियरिंग हाउस नेटवर्क होता है। उसके बाद आया Dutch council for real estate information, Dutch council for real estate information. इनके अनुसार राष्ट्रीय भौगोलिक सूचना अवसंरचना नीतियों, आंकड़ों, समूहों, मानकों, प्रौद्योगिकी, प्रौद्योगिकी में हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, इलेक्ट्रॉनिक का मिश्रित स्वरूप है, ठीक है। डच काउंसिल और फॉर रियल एस्टेट इंफॉर्मेशन ने बताया कि भौगोलिक सूचना अवसंरचना नीतियों, आंकड़ों, समूहों, मानकों, प्रौद्योगिकी का मिश्रित स्वरूप है और उपभोक्ताओं को भौगोलिक सूचना के आधार पर किसी कार्य को पूर्ण करने के लिए आवश्यक ज्ञान का बोध कराता है। इसका प्रमुख उत्तरदायित्व होता है, ठीक है। इन्होंने बताया कि उपभोक्ताओं को भौगोलिक सूचना के आधार पर किसी कार्य को पूर्ण करने के लिए आवश्यक ज्ञान का बोध कराना ही इसका मुख्य उत्तरदायित्व होता है। इसको उन्नीस सौ अट्ठानवे में बताया गया। इसके बाद आए यूरोपीय कमीशन। यूरोपीय कमीशन यूरोपियन भौगोलिक के अनुसार यूरोपियन भौगोलिक सूचना और अवसंरचना एवं यूरोपीय नीतिगत ढांचा है जो उद्देश्यों की पूर्ति के लिए आवश्यक परिदशाओं को उत्पन्न करता है। यह अपने अंतर्गत सभी सब प्रकार की नीतियों, नियमों, उत्प्रेरकों और यूरोपीय संघ और सदस्यों राज्यों द्वारा निर्धारित ढांचागत स्थिति का प्रोत्साहक होता है। तो यह था आपका एसडीआई का परिभाषा। एसडीआई का परिभाषा हमने तीन परिभाषा बताया, बहुत सारा है लेकिन हम लोग तीन ही देखेंगे। इसमें पहला मैंने बताया Australia New Zealand information council के अनुसार इन्होंने बताया कि जो एसडीआई है इसको चार अवयव होते हैं, संस्था का ढांचा, तकनीकी मानक, सारभूत आंकड़ा और क्लियरिंग हाउस नेटवर्क। उसके बाद Dutch council for real estate information, इन्होंने बताया कि जो हमारा एसडीआई है यह आंकड़ा समूहों, मानकों, प्रौद्योगिकी का मिश्रित स्वरूप है जो उपभोक्ताओं को भौगोलिक सूचना के आधार पर किसी कार्य को पूर्ण करने के लिए आवश्यक ज्ञान का बोध कराता है। इसका यही मुख्य उत्तरदायित्व होता है। इसको उन्नीस सौ अट्ठानवे में दिया गया। इसके बाद आए यूरोपियन कमीशन। यूरोपियन कमीशन ने बताया कि जो एसडीआई है यह एक नीतिगत सॉरी नीतिगत ढांचा है जो उद्देश्यों की पूर्ति के लिए आवश्यक परिदशाओं को उत्पन्न करता है। यह अपने अंतर्गत सभी प्रकार की नीतियों, नियमों, उत्प्रेरकों और यूरोपीय संघ और सदस्य राज्यों द्वारा निर्धारित ढांचागत स्थिति का प्रोत्साहक होता है। चलिए आगे देखते हैं। एसडीआई की प्रकृति, नेचर ऑफ एसडीआई। तो एसडीआई का पूरा नाम, एसडीआई का पूरा नाम क्या होता है? तो स्पेटियल डाटा इंफ्रास्ट्रक्चर। तो एसडीआई की प्रवृत्ति संगठित और सुदृढ़ होती है।
एसडीआई के अभाव में किसी समस्या को समाधानित करने के लिए भौगोलिक आंकड़ा का उपयोग व्यर्थ साबित होता है, ठीक है। इसका सिद्धांत क्या है? तो एसडीआई आंकड़ा सहभागिता को बढ़ावा देता है। इसके द्वारा उपभोक्ता संसाधन, समय और व्यर्थ के प्रयासों का भी बचत करते हैं। इसके द्वारा उपभोक्ता जो होते हैं वह संसाधन, समय और व्यर्थ के प्रयासों का भी बचत करते हैं। उस समय विधि में नए आंकड़े का जनन, संग्रहण और रखरखाव या अन्य संबंधित कार्यों को करते हैं। इस प्रक्रिया के द्वारा आंकड़ों की पुनरावृत्ति भी की को भी रोका जाता है, ठीक है। इस प्रक्रिया के द्वारा आंकड़ों की पुनरावृत्ति होती है उसको भी रोका जाता है। एसडीआई की स्थापना, क्रियान्वयन और प्रारूप केवल तकनीकी नहीं, यह आंकड़ा प्रारूप निर्धारण संस्था है जो आंकड़ों का जनन, संरक्षण एवं उपयोग के बारे में कानून, नीतियों और नियमों का निर्धारण करता है। एसडीआई के विकास में आंकड़ा उत्पादक और उपभोक्ता समुदाय के बीच अंतर संबंधों और सहभागिता की भूमिका महत्वपूर्ण होती है। एसडीआई आंकड़ों का जनन, वितरण और उपयोग प्रारूप की सीमाबद्धता का भी निर्धारण करता है। अर्थात कह सकते हैं कि कोई आंकड़ा किस स्थान पर पाया गया, किस प्रकार का और किस क्षेत्र में उपयोग होगा, इसका निर्धारण एसडीआई द्वारा किया जाता है। बहुतायत मात्रा में एकत्रित आंकड़ों को रखरखाव के ढांचागत प्रारूप का निर्धारण करना एसडीआई का मुख्य कार्य होता है। ढांचागत प्रारूप में आंकड़ों को इस प्रकार संगठित किया जाता है कि स्थानिक और अस्थानिक आंकड़ों की सीमाएं स्वतः निर्धारित हो जाएं, ठीक है। तो यही था आप लोगों का एसडीआई की प्रकृति। तो देखिए मैंने इसका जो डेफिनेशन बताया और इसका जो कंपोनेंट बताया हुआ दोनों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेचर ज़्यादा नहीं पूछता लेकिन कभी कभी पूछ देता है। चलिए आगे देखते हैं, अगला है RemoteSensing. तो यह भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपने आप में, ठीक है। RemoteSensing, तो RemoteSensing क्या होता है? तो देखिए RemoteSensing दो शब्दों से मिलकर बना है, रिमोट और सेंसिंग। जहाँ रिमोट का मतलब होता है दूर और सेंसिंग का मतलब होता है अध्ययन करना, ठीक है। दूर से किसी चीज के अध्ययन करने को प्रोसेस को बोला जाता है RemoteSensing, ठीक है। सुदूर संवेदन, तो सुदूर संवेदन किसी वस्तु या व्यक्ति के संपर्क में आए बिना भौतिक रूप से किसी वस्तु या व्यक्ति के बारे में सूचना प्राप्त करने की एक कला और विज्ञान है। मनुष्य अपने दिन प्रतिदिन कार्यों में सुदूर संवेदन का उपयोग करके स्थानीय दशाओं पर नजर रख सकता है, सुन सकता है तथा गंध को भांप सकता है। डेटा का संचयन कई रूपों में हो सकता है, जैसे ध्वनि तरंग वितरण में बदलाव, ठीक है, शक्ति वितरण में बदलाव, विद्युत चुंबकीय ऊर्जा में अंतर, जांच के तहत वस्तुओं या सुविधाओं के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए विभिन्न सेंसर के माध्यम से दूर से एकत्र किए गए को विश्लेषण किया जाता है। आप लोग सिर्फ इतना जान लीजिए कि सुदूर संवेदन जो होता है वह किसी व्यक्ति वस्तु के बिना संपर्क में आए भौतिक रूप से किसी वस्तु या व्यक्ति के बारे में सूचना प्राप्त करने की एक कला है और विज्ञान है। आगे देखते हैं इसकी डेफिनेशन। तो सुदूर संवेदन शब्द का अर्थ प्राकृतिक संसाधनों के प्रबंधन, भूमि के उपयोग और पर्यावरण की सुरक्षा में सुधार के उद्देश्य से संवेदी वस्तुओं द्वारा उत्सर्जित, परावर्तित या विक्षेपित विद्युत चुंबकीय तरंगों के गुणों का उपयोग करके अंतरिक्ष की पृथ्वी की सतह का संवेदन है, ठीक है। चार्ल्स एलाची के अनुसार सुदूर संवेदन का अर्थ होता है किसी वस्तु या व्यक्ति के संबंध में बिना शारीरिक संपर्क के जानकारी प्राप्त करना, ठीक है।
सुदूर संवेदन का अर्थ होता है किसी व्यक्ति वस्तु के संबंध में बिना किसी शारीरिक संपर्क की जानकारी प्रदान करना। सुदूर संवेदन किसी वस्तु, क्षेत्र या घटना के बारे में सूचना प्राप्त करने की एक विज्ञान और कला है जो किसी यंत्र द्वारा अर्जित डाटा के विश्लेषण के माध्यम से होता है, जो वस्तु, क्षेत्र या व्यक्ति के संपर्क में नहीं होता है। तो आपको क्या समझना है इससे में RemoteSensing में सिर्फ आपको यह जानना है कि रिमोट का मतलब होता है दूर, सेंसिंग का मतलब होता है अध्ययन करना। जब किसी वस्तु के भौतिक संरचना के बारे में, आंतरिक संरचना के बारे में हम लोग दूर से अध्ययन करते हैं तो उसी को RemoteSensing बोला जाता है। तो उम्मीद करते हैं जो भी मैंने बताया आप लोगों को अच्छे समझ में आ गया होगा। यदि आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों को शेयर भी जरूर कीजिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।